जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप ज्योतिष रहस्य व भूत प्रेतों के बारे में आज ज्ञान प्राप्त करेंगे। तर्क, वितर्क और कुतर्क तीनों इसके अंदर शामिल है। तो ज्योतिष शास्त्र में काल गणना के अनुसार, जो काल गणना होती ज्योतिष में, उस काल गणना के साथ साथ ग्रह देवताओं के प्रभाव का वर्णन हम करते हैं कि कौन सा ग्रह है, अच्छा है, बुरा है, उसके कौन से देवता है, वो आपको क्या किस प्रकार से प्रभावित करेगा, यह बताया जाता है। तो ज्योतिष शास्त्र जो है ग्रह पीड़ा और जो ग्रह के द्वारा दी जाने वाला कष्ट है, उससे मुक्ति का उपाय बताता है कि आप ये पूजा कर लो, ये पाठ कर लो, ये जप कर लो, ये तप कर लो, ये हवन करा लो, या ये अनुष्ठान कर लो, या अपना थोड़ा सा आचरण बदल लो। तो ये ज्योतिष शास्त्र कहता है। परंतु बहुत से मनुष्य भूत, प्रेत, पिशाच, भूत बाधा, पिशाचनी पीड़ा, इनको नहीं बता पाते हैं, क्योंकि यह विषय अलग हो गया है। दो मुख्य बातें हैं। पहला तो यह कि इन महान ज्योतिषियों को यह पता भी नहीं था कि आदमी आगे आने वाले समय में इतना व्यस्त होगा कि वह अपने नित्य कर्तव्य जो होते हैं, जैसे पितृ कार्य, वह नहीं करेगा। क्योंकि आज के ज़माने में व्यक्ति इतना व्यस्त हो गया कि वो जो नित्य कर्म है वो नहीं करता है। दूसरा, पुराने ज़माने में जो हमारे यहाँ एक श्राद्ध परंपरा कायम थी, यह सब कर्तव्य पालन पहले होते थे, तो पितृदोष भी नहीं लगता था।
क्योंकि पुराने ज़माने में अमावस्या को कुएँ पर, नदी पर जाते थे, वहीं स्नान करके पिंडदान तर्पण किया करते थे, तालाब में स्नान करते थे तो वहीं पे पितरों को याद कर लिया करते थे, कुएँ पर स्नान करते थे, बावड़ी पर स्नान करते थे तो वहीं पर ही सूर्यनारायण भगवान को जल चढ़ा दिया करते थे। तो इससे पितृदोष नहीं लगता है। परंतु आजकल तो हम बाथरूम में नहाते हैं जो चारों तरफ से बंद होता है। तो पुराने जमाने की जो श्राद्ध परंपरा थी कि पूरे सोलह दिन खीर पूड़ी बनती थी, आसपास के बच्चे बच्चियों को, ब्राह्मण देवताओं को बुलाया जाता था और सब एक दूसरे के यहाँ जाकर के भोजन करते थे। तो श्राद्ध कर्म बहुत आसानी से हो जाया करता था और ग्रह पीड़ा भी नहीं होती थी पुराने जमाने में, तो वो बड़े सुखी रहते थे। अब आप कहोगे कि ग्रह पीड़ा क्यों नहीं होती थी, तो उसका भी कारण था कि हर अमावस्या और पूर्णिमा के दिन सीधा निकालते थे। गाय का, गाय पाली जाती थी तो गाय का सूखा गोबर यानी कंडे बनते थे, उस कंडे के ऊपर घी शक्कर छोड़ी जाती थी जला करके। तो घर में रहने वाले नाग महाराज हो गए, पितृदेवता हो गए और हमारे कुल देवी देवता हो गए, बड़े तृप्त रहते थे। तो वंश वृद्धि भी करते थे और मनुष्य को केवल अपने स्वयं के कर्म के अनुसार ग्रह पीड़ा होती थी। और दूसरा यह कि ग्रह स्वयं पीड़ा नहीं दे रहे, सब कष्ट तो उनके गण अर्थात भूत, प्रेत, पितर, यक्ष, शाकिनी, डाकिनी, यही व्यक्ति के कर्मों के अनुसार उनको दंड दे रहे हैं। जैसे कि एक लोक प्रशासन होता है, वह कार्य करता है। तो लोक प्रशासन जो कार्य करता है, कोई प्रधानमंत्री थोड़ी काम करते हैं। प्रधानमंत्री ने तो इंस्ट्रक्शन दे दिया, परंतु जो उनके नीचे बैठे हुए व्यक्ति रहते हैं वही काम करते हैं। इसी प्रकार से हमारे जिंदगी में भी जो लोक प्रशासन के नाम पे जो गण होते हैं, यानी भूत, प्रेत, पिशाच, चुड़ैल, डाकन, जिन, जिन्नात, ये भी सृष्टि को चला रहे हैं। यही कष्ट देते हैं आपके कर्मों का।
तो अब ये आता है कि किताबें पढ़कर कोई पहलवान नहीं बन सकता। किताबें पढ़कर के आपको केवल किताबों का ज्ञान आ सकता है, परंतु पहलवान नहीं बन सकते। तो ज्योतिष में भी यही है कि ज्योतिष का प्रथम नियम है कि देश काल परिस्थिति के अनुसार फलादेश करे। एक ज्योतिषी को अनुसंधानकर्ता के रूप में, एक इन्वेस्टिगेटर के रूप में काम करना चाहिए। अब जिस समय पे पहले ज्योतिष ग्रंथ लिखे गए थे, आज से हजारों साल पहले, उस समय की परिस्थिति अलग थी और वर्तमान परिस्थिति में बहुत अंतर हो गया है। अब एक उदाहरण देता हूं तो शायद समझ में आ जाएगा। देश काल परिस्थिति के अनुसार ज्योतिष का फल अलग हो जाता है। केवल एक उदाहरण दे रहा हूं, मतलब इसको अपने दिल दिमाग पे मत छाप लेना। अब एक किताब के अंदर लिखा है कि लगन में यदि शुक्र आ जाता है तो इंसान को गोरा चिट्टा बनाता है। अब मैं दक्षिण अफ्रीका चला गया तो वहां पे मेरे पास कुछ कुंडलियां आई जिनके लगन में शुक्र था, तो वहां तो हंड्रेड परसेंट व्यक्ति सब काले, तो वो गोरा चिट्टा कैसे हो गया? हो ही नहीं सकता। तो वो ये जो ज्योतिषी है, ये देश काल परिस्थिति के अनुसार ध्यान रखते हुए, इन्वेस्टिगेशन करते हुए, कॉन्शियस अवस्था में रहते हुए ज्योतिष लिखना चाहिए। अब हम और पुराने तरफ जाते हैं। पुराने जमाने में हम अपने बड़े बुजुर्गों का बड़ा सम्मान करते थे, मतलब दादा, इवन परदादा भी देखे जा सकते थे पुराने जमाने में। आजकल तो दादा भी नहीं देख पाते। बच्चे लोग पैदा होते हैं, जब पैदा होता है तो दादा मर चुका होता है, क्योंकि एक तो देरी से विवाह हो रहा है, तो परदादा की तो बात ही क्या हो गई। पहले 20 साल में बच्चे पैदा हो जाया करते थे, <coughs> आजकल तो 20 साल में स्कूल में पढ़ता है बच्चा, तो कहां से बच्चा पैदा करेगा। तो देश काल परिस्थिति बदल गई। तो पुराने जमाने में हम घर के बड़े बुजुर्गों का बड़ा सम्मान करते थे, कोई भी हो हम उनके चरण स्पर्श करते थे, चाहे वो काका होते थे, दादा होते थे, ताऊ होते थे, इवन बड़े भाई साहब भी होते थे तो उनके भी चरण स्पर्श करते थे। तो ये सब लोग क्या है, ये सब पितरों का रूप है।
तो पुराने जमाने में बुजुर्गों का सम्मान यानी कि पितरों का सम्मान होता था और अमावस्या के दिन घर परिवार की महिलाएं मिलकर के पितरों को भोजन कराती थी, भोग दिया जाता था। और आज भी ग्रामीण अंचलों में हम जाते हैं जहां पर इसका पालन होता है तो अमावस्या के दिन दूध नहीं बेचते हैं, उस दूध का खीर बनाते हैं। एक दिन की नागा करते हैं दूध बेचने वाले भी। जितना भी दूध गाय भैंस देती है उसकी खीर बना करके भोग लगाया जाता है और फिर घर परिवार के व्यक्ति मिलकर के खाते हैं, जिससे बीमारियां नहीं आती है। खीर खाने से बीमारियां नहीं आती है। और परंतु आजकल के लोग जो है आधुनिकता की अंधी आंधी में बह रहे हैं, तो इस प्रकार के जो कर्म होते थे घर परिवार में उनसे दूर होते जा रहे हैं, इसलिए pitra dos बढ़ता जा रहा है। मेरे पास जितनी भी जन्म पत्रिका आती है उसमें से 90% जन्म पत्रिका में pitra dos की उत्पत्ति रहती ही रहती है और 75% महिला जन्म पत्रिका में काल सब दोष, नाग दोष ये अवश्य रहता है। तो इसके पीछे का कारण क्या है? ये काल सब दोष, नाग दोष, pitra dos, ये जीवन में संघर्ष कराते हैं। यानी जिन माता पिता ने उस बच्चे को पैदा किया उन्होंने भी नियम कानून का पालन नहीं किया, यानी कि उन माता पिता ने भी पितरों को प्रसन्न करके बच्चा पैदा नहीं किया। उनने अपने जीवन में ये ज्ञान नहीं होने की वजह से कि पितरों को प्रसन्न कैसे करें, तो फिर pitra dos लग जाता है। फिर ये भूत प्रेत पिशाच चुड़ैल डाकन ये कष्ट प्रदान करते घर में आ जाते, स्वतः आ जाते हैं। फिर आप इल्जाम लगाते हो किसी तांत्रिक के ऊपर, अपने भाई के ऊपर, अपनी पड़ोसन के ऊपर, देवरानी जेठानी के ऊपर लगाती, सास बहू के ऊपर लगाती है कि उसने कुछ करा दिया। और बेचारा तांत्रिक लोग जो है, जो साधक मनुष्य होते हैं, वो बदनाम हो जाते हैं। और जबकि घर परिवार के सदस्यों ने किसी के ऊपर कोई तांत्रिक विद्या नहीं कराई है, परंतु यदि किसी का लड़का या किसी की लड़की पिछले जन्म के कर्म के अनुसार, उसके ग्रह नक्षत्र के अनुसार जो गण है, जो शासन चलाते हैं, जो इस संसार को चलाते हैं, भूत प्रेत पिशाच चुड़ैल डाकन जिन जन्नाद अब्बीस खब्बीस, ये लोग परेशान जब करते हैं तो लोग बात कहने लगते हैं हमारे परिवार के इस इसने भेज दिया, और वो भी मजे लेते हैं। बहुत सी जगह आप किसी उस पे चले गए, किसी बैठक पे चले गए, तो उसके शरीर में आने वाला प्रेत चाहे वो स्त्री रूप वाला हो, चाहे वो पुरुष रूप वाला हो, वो भी मजे लेता कि हाँ तेरे भाई ने कर दिया, तेरे परिवार का ही सदस्य करने वाला। ऐसा बोल करके भाइयों भाइयों के अंदर शत्रुता करा देता है, बहन भाइयों में शत्रुता हो जाती है और फिर आप उसके यहाँ जाने लगते हैं, उसकी पूजा पाठ देने लगते हो और उसका भला हो जाता है, आपके पैसे, आपके जेब खाली होने लग जाती है। तो मेरा कहने का मतलब यहां पर है कि अपने पितरों को पटा करके रखो तो आप बहुत सारी बीमारियों से, दोष से, कष्ट से बच सकते हो। जो मैंने कहा है पुराने जमाने में वापस चले जाओ। हर अमावस्या और हर पूर्णिमा को मंदिर में सीधा दान दो। अब आप कहेंगे सीधा का मतलब क्या होता है? देखो, मेरा धर्म है आपको सुखी रखना। उसके लिए जो मेरे को ऊपर अदृश्य शक्तियों से जो ज्ञान प्राप्त हुआ है वह मैं आपके सामने शेयर करता हूं। यदि आप उसका पालन कर लोगे तो निश्चित तौर से आप जीवन में सुखी रहोगे। फिर आपकी इच्छा, भगवान ने आपको पढ़ा लिखा बनाया है, समझदार बनाया है, ज्ञानवान बनाया है, बुद्धिमान बनाया है, पागल नहीं हो, विकलांग नहीं हो, अंधे नहीं हो, और फिर भी यदि ज्ञान होने के बावजूद भी इसका पालन नहीं करते हो तो आप तो फिर अंधे ही हुए। तो जो अंधे को कष्ट मिलता है वो कष्ट मिलना प्रारंभ हो जाएगा। आप बहरे हो, फिर इसका मतलब जो बहरे को कष्ट होता है वो बहरापन आपके शरीर के अंदर आ जाएगा, यानी वो कष्ट की प्राप्ति आपको अवश्य मिलेगी। तो हर पूर्णिमा के दिन और हम हर अमावस्या के दिन कच्चा खाना, जिसको सीधा बोलते हैं, वह दान देना चाहिए। अब कच्चा खाने का मतलब हो गया एक व्यक्ति भोजन कर ले उतना आटा आपको दान देना है, एक व्यक्ति भोजन कर ले उतनी दाल आपको दान देना है कच्ची, ताकि ब्राह्मण अपने घर पे शुद्धता, स्वच्छता, पवित्रता से बनाएगा। हो सकता है आपके यहाँ शुद्धता, स्वच्छता, पवित्रता मेंटेन नहीं होती हो तो भी पितृ नाराज हो जाते हैं। अब शुद्धता, स्वच्छता, पवित्रता का मतलब हो गया घर के अंदर जितनी भी माता बहनें होती है वह सब उनको श्राप है कि वह एक महीने में चार दिन, तीन दिन के लिए वह अशुद्ध होती है, जिसको हम मासिक धर्म कहते हैं, रजस्वला कहते हैं। उस अवस्था में जिस परिवार के अंदर झाड़ू पोंछा लगवाया जाता हो, उस स्त्री से, उस स्त्री से उन दिनों के अंदर खाना बनवाया जाता हो, भोजन तैयार करवाया जाता हो, उस दिन उस स्त्री के माध्यम से गायों को भोजन दिया जाता हो, उस घर के अंदर क्लेश, दुख, अशांति अवश्य रहती है और पितृ अवश्य उस घर परिवार को बर्बाद कर देते हैं, तबाह कर देते हैं। मानो या न मानो यह सत्य है। नहीं मानोगे तो आप दरिद्रता में अवश्य जियोगे, ऋण आपके ऊपर चढ़ जाएगा, कदम कदम पर आपके पैसे बर्बाद होने लग जाएंगे और आप खून के आंसू रोओगे।
पालन करो। हमारे शिव पुराण के अंदर लिखा हुआ है, गरुड़ पुराण के अंदर लिखा हुआ है, और प्रैक्टिकल करके भी देख लो कि एक स्त्री को जब वो पहली दिन जब पीरियड से होती है, अशुद्ध होती है, तो उसके पाँच दिन तक उसको भोजन नहीं बनाना चाहिए। छठवें दिन सिर धोकर के वह भोजन बना सकती है और सात दिन बाद आठवें दिन सिर धोकर के वह यज्ञ में बैठने लायक बनती है। ऐसा शास्त्र कहता है, मैं नहीं कह रहा हूं। तो जो व्यक्ति इन नियमों का पालन करता है उसके यहां सुख समृद्धि शांति बनी रहती है। तो पितरों के निमित्त और कुल देवी देवता के निमित्त आपको कच्चा सी खाना, सीधा जिसको बोलते हैं, वो आपको अवश्य मंदिर में दान देना है या किसी पंडित को दान देना है जो मंदिर में सेवा करने वाला कोई भी हो सकता है, साधु, संत, त्यागी, तपस्वी, सेवक, कोई भी हो सकता है, वहां पे ले जाके देना है। मैं भी मंदिर चलाता हूं और एक ऐसे अच्छे शहर में मंदिर चलाता हूं, परंतु आज के ज़माने में जो देखता हूं मैं, मेरे यहाँ पे कोई सीधा नहीं आता है, जबकि आसपास मकान बने हुए हैं, पूजा पाठ भी होती है, परंतु उन लोगों को ज्ञान नहीं है या फिर ज्ञान होते हुए भी अज्ञानी बन रहे हैं, तो उनके यहाँ कष्ट तो आना ही आना है। कोई लड़का दारू पी रहा है तो कोई लड़की सिगरेट पी रही है, किसी के यहाँ चोरी हो रही है तो किसी के यहाँ बीमारियां लग रही है, किसी के यहाँ पढ़े लिखे हैं तो बेरोजगार बैठे हुए हैं, दिमाग काम नहीं कर रहा है, सब लोग शिवजी के पीछे भाग रहे हैं। अरे शिवजी की पूजा तो करो, टोने टोटके कर रहे हैं शिवजी के ऊपर, वो भी करो, परंतु अपने कर्म तो सुधार लो पहले। जब तक आप अपने कर्म नहीं सुधारोगे, आपके जीवन में न कोई सुख आएगा न कोई शांति आएगी। किसी ने बोल दिया कि एक लोटा जल रोज शिव जी पर चढ़ाओ, दुखों का अंत हो जाएगा। अरे पहले अपने ही शरीर के अंदर के विकार, मन के विकारों को तो चढ़ा दो भोलेनाथ के ऊपर, वो नहीं बदलेंगे तो एक लोटा जल कुछ नहीं कर सकता। इसीलिए सीधा दान अवश्य दो, अपने हाथों से दान देना अनिवार्य है। तो आपको एक व्यक्ति भोजन कर ले उतना अनाज, अन्न यानी आटा, दाल, चावल, नमक, मिर्च, घी, तेल, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया, खड़ी लाल मिर्च, ये सब सामान आपको किसी मंदिर में जाकर के दान देना है या घर पे किसी मंदिर के सेवक को बुला करके दान देना है तो पितृ प्रसन्न होते हैं। और हर अमावस के दिन गाय के सूखे गोबर के ऊपर पितरों का ध्यान करते हुए आपको घी, शक्कर, गुड़ और काले तिल का मिक्स किया हुआ उस गाय के सूखे गोबर जो जलता हुआ रहेगा, अंगारा जिसको बोला जाता है, उसके ऊपर छोड़ना चाहिए। इससे पितरों प्रसन्न रहते हैं, क्योंकि ये चीज़ आपने छोड़ दी। तो जैसा मैं बोला था कि पुराने ज़माने में अमावस्या के दिन दूध नहीं बेचते थे और उस दूध की खीर बना करके सबको खिलाया जाती थी। यदि आप इस आधुनिकता की अंधी दौड़ में इन चीज़ों से दूर हो गए हो तो पुनः उस पुराने ज़माने की दौड़ में वापस चलो, तो आप सुखी रह सकते हो और तृप्त रह सकते हैं। और ये सब चीज़ें आपको अपने स्वयं के विवेक से करना है। अगर शास्त्रों में pitra dos नहीं होता तो पितृपक्ष मनाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो शास्त्रों में त्रिपिंडी श्राद्ध क्यों लिखा हुआ है? शास्त्रों में नारायण बलि क्यों लिखी हुई है? यदि आप लोग कुछ व्यक्ति कहते हैं अरे कुछ नहीं होता है पितृदोष, इन ज्योतिषाचार्यों ने पैसे कमाने का तरीका निकाल लिया। अरे भैया, यदि ज्योतिषाचार्य लोगों ने पैसे कमाने का तरीका निकाल दिया तो क्या ज्योतिषी त्रिपिंडी श्राद्ध करवा रहा है क्या? त्रिपिंडी श्राद्ध तो कोई ब्राह्मण करवाएगा जो उस घाट का अधिपति होगा, उसको वहां पे पैसा देना है, वहां पे आपको दान दक्षिणा करना है त्रिपिंडी श्राद्ध। तो हमारी किताबों में, शास्त्रों में त्रिपिंडी श्राद्ध इसीलिए लिखा गया है क्योंकि पितृ दोष होता है। अपने पूर्वज उनकी शांति के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध करना चाहिए, तर्पण करना चाहिए। और जो व्यक्ति यह करता है वह सुखी भी रहता है और कुंडली भी उससे प्रभावित हो जाती है। अब हम और गहराई में जाते हैं कि राहु केतु का संबंध जो है सूर्य से है, और सूर्य राहु की युक्ति यदि नवम भाव में हो जाए कुंडली के तो पितृदोष हो जाता है। और पितृदोष क्यों होता है? क्योंकि राहु जो है दादा पूर्वज माना गया है और केतु को नाना माना गया है।
राहु यदि दोषपूर्ण अवस्था में सूर्य के साथ बैठा हुआ हो तो मान के चलो दादाजी ने कोई पाप कर्म किए थे, उस पाप कर्मों का फल इस मनुष्य को भोगना पड़ता है जिसके सूर्य के साथ राहु होता है। और यदि सूर्य के साथ केतु बैठा हुआ हो किसी की जन्म पत्रिका में, तो बिल्कुल मान के चले जो नाना ने पाप कर्म किया होगा उस पाप कर्मों का फल नाना का श्राप के लीजिए, वह उस बालक या बालिका को भोगना पड़ता है। और यह जो युक्ति है सूर्य राहु की या सूर्य केतु की, दादा की या पूर्वज की, नाना की, यह यदि नवम भाव में होती है, क्योंकि नवम भाव जो है हमारे पूर्वजों का भाव कहलाता है। और यही नवम भाव जो है धर्म का भाव भी है और पिता का भाव भी होता है। और सूर्य और राहु केतु की युक्ति परिवार कुटुंब भाव से संबंध बनाए तो दोष बनता ही बनता है। जैसे उदाहरण के लिए लेके चलते हैं कि यदि दूसरा भाव, धन भाव जिसको हम बोलते हैं, और अष्टम भाव, पंचम भाव, यानी नवम से नवम, ये भी जो है एक तरीके से पितृदोष बताता है। अब मेरा एक ही कहना है कि जिसको मानना है वो माने, न मानना है कोई माने नहीं। जरूरी नहीं है कि सबके विचार मेरे विचार से मिलते हो। यदि आप कष्ट में हो, यदि आप दुख में हो, यदि आप परेशानी में हो, यदि आपका पारिवारिक जीवन खराब हो गया हो, यदि आपके बच्चे पैदा नहीं होते हो, यदि आपके बच्चे पैदा होने के बाद मर जाते हो, यदि आपको तंत्र विद्या हो जाती हो, या फिर यदि आपके शरीर के अंदर कहीं पर कुछ न कुछ असामान्य प्रकृति उत्पन्न हो जाती है, यानी कि पूजा पाठ करते समय उबासी आना, पूजा पाठ करते समय शरीर में दर्द होने लग जाना, पूजा पाठ करते समय पेट फूल जाना, ऐसे बहुत से कारण हो सकते हैं। तो मान करके चले ये पितरों का श्राप कहलाता है। और पितरों के श्राप के लिए आपको त्रिपिंडी श्राद्ध कराना चाहिए, भागवत जी कराने चाहिए, नारायण बलि कराना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं साहब कि पितृदोष का जिक्र नहीं है। मैं कहता हूं बहुत से पुराणों में पितृदोष के बारे में बताया गया है और पितृ ऋण अवश्य होता है, क्योंकि आप जिस कुल में उत्पन्न हुए हो आप उसी कुल में उत्पन्न क्यों हुए हो, कहीं ना कहीं उस कुल से आपका संबंध है, इसलिए आप उस कुल में उत्पन्न हुए। और उस कुल के अंदर जो पहले पूर्वज मर चुके हैं, जिन्होंने कोई भयंकर पाप कर्म किया हो, अक्षम्य अपराध किया हो और मर गए, उनके द्वारा किए गए अक्षम्य अपराध और पाप कर्मों का फल आने वाली जो पीढ़ी होती है, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उनको भी यह pitra dos का फल भोगना पड़ता है, क्योंकि उनके पितरों के द्वारा यह पाप कर्म किया गया था। उस पाप कर्मों का फल उसके अंदर आने वाली, चाहे वो बहू आए शादी ब्याह हो करके, या फिर कोई बच्चा पैदा हो या लड़की पैदा हो या लड़का पैदा हो, उसको भी भोगना पड़ता है। इसी को pitra dos कहते हैं। तो ये बहुत ही रहस्यमय ज्ञान आपको देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से बहुत रिसर्च करने के बाद आपको दिया जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि आपके आसपास के बहुत से मनुष्य, आपके मित्रगण, आपकी सहेलियां कह लीजिए, आपके मित्रगण कह लीजिए, जिनके साथ आप उठते बैठते हैं, आपके नाते रिश्तेदार भी हो सकते हैं, उन सबसे यदि कोई कष्ट में आपको लगता है कि उसके घर में क्लेश है, दुख है, अशांति है, दरिद्रता है, धन की कमी है, बरकत नहीं होती है, या फिर बच्चे बच्चियों का विवाह नहीं हो रहा हो, मांगलिक कार्यक्रम रुके हुए हो, लक्ष्मी का बंधन हो गया हो, या घर के अंदर अन्न की भी कमी हो गई हो, कोई मानसिक रोग वाला व्यक्ति हो गया हो, घर के अंदर आए दिन झगड़े होते रहते हो, भयंकर अशांति हो, तुलसी सूख जाती हो, पूजा पाठ में मन नहीं लगता हो, तो उस, उसको ये आप अवश्य मेरी जो वीडियो है ये फॉरवर्ड कर सकते हो। बहुत से लोग मेरे द्वारा बोले गए वीडियो को फॉरवर्ड नहीं करते, खुद सुन लेते हैं परंतु दूसरों को नहीं बताते। अरे ये भी पुण्य का काम है। यदि आपके माध्यम से किसी और की भलाई होती हो, यदि आपके माध्यम से किसी और को ज्ञान मिलता हो, तो इससे गुरु आपका प्रबल होगा। और जब गुरु प्रबल हो जाता है तो बहुत सारे कष्टों का दूर हो जाता है। आपको कोई ना कोई अच्छा व्यक्ति मिल जाता है, कोई ना कोई अच्छा व्यक्ति आपको टकरा जाएगा अपनी ज़िंदगी में, गुरु तत्व आपका प्रबल हो जाएगा। और गुरु जब अच्छा हो जाता है, व्यक्ति की बुद्धि का विकास हो जाता है। और जब गुरु अच्छा मिल जाता है तो घर के अंदर सुख समृद्धि शांति आती है। तो मेरे इस ज्ञान को आगे तक अवश्य बढ़ाने का प्रयास करें, ताकि रास्ते चलते, जिसको कहते हैं ना, बहती गंगा में हाथ धो लो, पुण्य की गंगा में हाथ धो लीजिए, ताकि आपके सिर्फ एक फॉरवर्ड करने मात्र से दूसरे व्यक्ति को यदि सुख की प्राप्ति हो सकती हो, उसको ज्ञान की प्राप्ति हो सकती हो, तो आप भी उस ज्ञान को बढ़ाने में उसके सहभागी बन गए हैं। मैं तो अपना कर्म कर ही रहा हूं, परंतु आप भी उस कर्म में सहभागी बनेंगे तो निश्चित तौर से आपको भी पुण्य की प्राप्ति होगी। और जो बताया है आप खुद भी करें, कि हर अमावस्या पूर्णिमा के दिन कच्चा खाना पॉलीथीन में बंद करके, कागज़ में बाँध करके मंदिर तक रखने का प्रयास करें, या फिर आसपास के मंदिर में कोई भी सेवक करने वाला सेवक हो उसको घर पे बुला करके भोजन कराएँ हर अमावस्या को, हर पूर्णिमा को, और एक टाइम का भोजन उसको दान स्वरूप प्रदान अवश्य करें। उसके अंदर सभी नवग्रह से संबंधित सामग्री होनी चाहिए। आटा भी होना चाहिए जो शुक्र का प्रतीक है। आटा, दाल, चावल, तेल, घी और सभी प्रकार के हमारे मसाले की जो एक डिब्बा होता है जिसके अंदर हम फ्राई के लिए सामान रखते हैं, लाल मिर्ची रखते हैं, धनिया रखते हैं, उसके अंदर हल्दी रखते हैं, हींग भी रखते हैं, खड़ी लाल मिर्च रखते हैं, लौंग रखते हैं, इलायची रखते हैं। तो ये सब जो गरम मसाला होता है यह सब राहु का प्रतीक होता है। इसको दान देने से पित्त बड़े प्रसन्न होते हैं और आपकी रक्षा भी करते हैं और आपके प्रगति में बाधा उत्पन्न नहीं करते हैं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी त्वं देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिये काम नाम देहि मैं नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते। कामदे काम रूपस्ते सुभगे सुरसेविते करोमि दर्शन देव्यम सर कामार्थ सिद्धयेत। ओम महेशानी महामाये चामुंडे मुंडमालिनी आयु आरोग्य ऐश्वर्य देहि में देवी परमेश्वरी। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तुते। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वा साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्मानी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। ओम मृत्युंजय महादेव त्राहि माम शरणागतम जन्म मृत्यु जरा व्याधि पीड़ितम कर्म बंधने। तो मैं परम पिता परमात्मा से और माँ जगत जननी से ये प्रार्थना करूँगा कि आप सबको सद्बुद्धि प्रदान करे कि आप वापिस हमारे पूर्वजों के द्वारा जो नियम बनाए गए थे, जो पूर्वजों ने हमारी परंपरा बनाई, परिपाटी बनाई, नियम बनाए, रीति रिवाज बनाए, उनका पालन करें और अपने कुल देवी देवता की पूजा अवश्य करते रहें ताकि आपके जीवन में सुख समृद्धि शांति बनी रहे। जय माँ भवानी, जय माँ जगत जननी।